दोस्तों, क्या आपने कभी जाना कि एक मनुष्य इस संसार में दो बार आया हो? शायद आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा। परंतु जब हम प्रभु यीशु मसीह की बात करते हैं तो उसके विषय में बाइबल स्पष्ट रूप से प्रकट करती है कि इस संसार में उसका आना दो बार है। एक बार वो आ चुका और दूसरी बार वो आने वाला है। उसके पहले और दूसरे आगमन के बहुत से भेद हैं और बहुत सी गहरी बातें हैं जो कि बाइबल हमें प्रकट करती है। और यदि आप जानना चाहते हैं कि उसके प्रथम और दूसरे आगमन में कौन से विशेष भेद हैं जिसके लिए वो आया था और जिसके लिए वो आने वाला है, तो ये अध्ययन आपको सहायता करेगा कि आप जान सकें कि वो क्या भेद है, क्योंकि संसार की बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है जिसे हर एक मनुष्य को जानना चाहिए। आइए मेरे साथ इस अध्ययन में शामिल हो जाइए और जानिए। प्रिय मित्रों, आप सभी को टी डब्ल्यू आर के सत्य वचन की पूरी टीम की ओर से मसीह में प्रेम भरा नमस्कार। बाइबल अध्ययन प्रसारण सत्य वचन कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम इन दिनों परमेश्वर के वचन बाइबल से यशायाह भविष्यवक्ता की पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं और आज हम इकसठवें अध्याय से अपना अध्ययन आरंभ करने जा रहे हैं। दोस्तों, एक मसीही विश्वासी किस बात की प्रतीक्षा कर रहा है, क्या आप जानते हैं? जी हाँ, प्रभु यीशु के द्वितीय आगमन की। पर आपको मैं बता देना चाहता हूं कि यीशु मसीह के प्रथम और द्वितीय आगमन में बहुत अंतर है। दोस्तों, उसका पहला आगमन तो हो चुका है और अब दूसरे आगमन की हम सभी विश्वासी प्रतीक्षा कर रहे हैं। हमारा आज का अध्ययन यीशु मसीह के प्रथम और द्वितीय आगमन के कुछ भेदों को हम पर प्रकट करने जा रहा है। साथ ही उसके प्रथम आगमन की कुछ मुख्य बातों को भी हम आज जानेंगे। दोस्तों, एक विश्वासी के लिए इससे बड़ा और कोई कार्य नहीं कि वह अपने मुक्तिदाता से साक्षात होने के लिए तैयार रहे, जिसने उसके लिए कोड़े खाए और उसके स्थान पर दुख सखा, और इतना ही नहीं, उसके स्थान पर मारा भी गया। क्या आपके लिए यीशु मारा गया और क्या उसने आपके लिए दुख उठाया है? तो आज का अध्ययन आपके लिए एक मील का पत्थर साबित होने जा रहा है। तो चलिए प्रार्थना पूर्वक इस अध्ययन में शामिल हो जाइए और वचन की शिक्षा ग्रहण करिए।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन को यशायाह की पुस्तक उसके अध्याय इकसठ से आरंभ करें, जिसका विषय है प्रभु यीशु के प्रथम आगमन और द्वितीय आगमन में अंतर, प्रभु राज का आनंद। यह अध्याय विशेष महत्व इसलिए रखता है क्योंकि प्रभु यीशु ने नासरत नगर में सेवा आरंभ करते समय इससे संदर्भ दिया था। यह अध्याय प्रभु राज की संपूर्ण आशीषों के विषय चर्चा आरंभ करता है, जिसमें इसराइल सांसारिक लाभों का केंद्र होगा। तो आइए हम देखते हैं प्रभु यीशु के प्रथम और द्वितीय आगमन में अंतर। यहाँ प्रथम तीन पद धर्मशास्त्र के सर्वाधिक असाधारण पद हैं। इनसे हमें बाइबल की उचित व्याख्या में सहायता प्राप्त होगी। यशायाह की पुस्तक इकसठ अध्याय उसके एक और दो पद में लिखा है, प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है, क्योंकि यहोवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया और मुझे इसलिए भेजा है कि खेदित मन के लोगों को शांति दूं, कि बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करूं, कि यहोवा के प्रसन्न रहने के वर्ष का और हमारे परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूं, कि सब विलाप करने वालों को शांति दूं। यहाँ हमें बाइबल की व्याख्या की व्यवस्था प्रदान की गई है। यदि मैं नए नियम के ज्ञान के बिना इसे पढ़ूं तो समझ नहीं पाऊंगा कि यह किसकी चर्चा कर रहा है। यह कौन है जो कहता है प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है? यदि यह प्रभु यीशु है तो क्या वह उसके प्रथम आगमन या द्वितीय आगमन की चर्चा कर रहा है? नए नियम में हमारे पास परमेश्वर की व्याख्या है। प्रभु यीशु अपने जन्म स्थान नासरत में जब आराधनालय में था तब उसने इसे पढ़ा था। लूका रचित सुसमाचार चार अध्याय उसके सोलह से उन्नीस पद इसका वृतांत सुनाता है। फिर वह नासरत में आया जहां पाला पोसा गया था और अपनी रीति के अनुसार सब्त के दिन आराधनालय में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ। यशायाह भविष्यद्वक्ता की पुस्तक उसे दी गई और उसने पुस्तक खोलकर वह जगह निकाली जहां यह लिखा था, प्रभु का आत्मा मुझ पर है, इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया है और मुझे इसलिए भेजा है कि बंदियों को छुटकारे का और अंधों को दृष्टि पाने का सुसमाचार प्रचार करूं और कुचले हुओं को छुड़ाऊं और प्रभु के प्रसन्न रहने के वर्ष का प्रचार करूं। मेरे मित्रों, यदि आप यशायाह की पुस्तक इकसठ अध्याय उसके एक और दो पद पर फिर से ध्यान दे तो देखेंगे कि उसने पूरी बात नहीं पढ़ी थी। उसने आगे क्यों नहीं पढ़ा जहां लिखा है परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूं?
ध्यान दें कि उसने जानबूझकर पुस्तक बंद कर दी। लूका चार उसके बीस और इक्कीस पद में लिखा है, तब उसने पुस्तक बंद करके सेवक के हाथ में दे दी और बैठ गया, और आराधनालय के सब लोगों की आंख उस पर लगी थी। तब वह उनसे कहने लगा कि आज ही यह लेख तुम्हारे सामने पूरा हुआ है। यहाँ तक यशायाह की भविष्यवाणी मसीह के प्रथम आगमन के संबंध में पूरी हो गई। यशायाह ने तो प्रभु यीशु के पहले और दूसरे आगमन में अंतर नहीं रखा, परंतु प्रभु यीशु ने इस अंतर को प्रकट किया। यशायाह की भविष्यवाणी में और शब्द इन्हें अलग करता है। यद्यपि भविष्यद्वक्ता मसीह के पहले और दूसरे दोनों आगमन की चर्चा करते थे, परंतु वे इन दोनों के मध्य का समय नहीं जानते थे। पहला पतरस एक अध्याय उसके दस और ग्यारह पद में प्रेरित पतरस इसे स्पष्ट करता है। इसी उद्धार के विषय में उन भविष्यद्वक्ताओं ने बहुत खोजबीन और जांच पड़ताल की, जिन्होंने उस अनुग्रह के विषय में जो तुम पर होने को था भविष्यवाणी की थी। उन्होंने उस बात की खोज की कि मसीह का आत्मा जो उनमें था और पहले ही से मसीह के दुखों की और उसके बाद होने वाली महिमा की गवाही देता था, वह कौन से और कैसे समय की ओर संकेत करता था। पतरस कहता है कि भविष्यद्वक्ता प्रभु यीशु के कष्टों और उसकी महिमा की चर्चा करते थे। हम इस बात को यशायाह की पुस्तक के पहले और दूसरे भाग दोनों में देखते हैं। मैं भविष्यद्वक्ताओं की भावी दृष्टि की समस्या का एक उदाहरण देता हूं। मेरे घर के पीछे दो पर्वत हैं जो मेरे घर से देखने में जुड़े हुए दिखाई देते हैं, परंतु जब मैं वहां गया तो पाया कि उन दोनों के मध्य लगभग सैंतीस किलोमीटर का अंतर है। कहने का अर्थ यह है कि हम जब तक वहां न पहुंचे तब तक हमें उनमें उपस्थित अंतर दिखाई नहीं दिया। इसी प्रकार भविष्यद्वक्ता दूरस्थ भविष्य को देख रहा था और वह यीशु के पहले और दूसरे आगमन में उलझन में पड़ गया। वह एक ही लय में कैसे कह सकता है कि खेदित मन को सुसमाचार और बंदियों को स्वतंत्रता का शुभ समाचार सुनाऊं तथा परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूं। यह दोनों बातें एक साथ कैसे सच होंगी? यदि वह आज के युग में होता तो स्पष्ट कह सकता था। हम आज प्रभु यीशु के पहले और दूसरे आगमन के मध्य में हैं। हम उसके प्रथम आगमन को देख सकते हैं जब उसने लूका रचित सुसमाचार चार अध्याय उसके बीस और इक्कीस पद की पूर्ति की, या जैसा हमने यशायाह तिरपन में देखा था। उसी के पीछे प्रभु यीशु का दूसरा आगमन है, परंतु तब कलीसिया यहाँ से प्रस्थान कर चुकी होगी। यूहन्ना चौदह उसके तीन पद में प्रभु यीशु ने कहा था, और यदि मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने यहाँ ले जाऊंगा कि जहां मैं रहूं वहां तुम भी रहो।
यहोवा के प्रसन्न रहने के वर्ष का और हमारे परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूं। जब प्रभु फिर आएगा और अपना राज्य स्थापित करेगा तब वह पलटा लेगा, जिसका चित्रण अध्याय तिरसठ में दिखाया गया है, जहां वह परमेश्वर के क्रोध की दाख को रौंद रहा है। यह एक मनोहर दृश्य नहीं है और न ही परमेश्वर ने कहा कि वह है। प्रभु यीशु इस पृथ्वी पर से विद्रोह समाप्त कर देगा। यह छोटी पृथ्वी अब भी उसके नियंत्रण में है। किसी ने कहा घटनाएं काठी पर बैठे मनुष्य पर सवार हैं। वह गलत था। प्रभु यीशु काठी पर सवार नियंत्रण हाथ में लिए हुए है। वह राजा है। वह विद्रोह का दमन करने आने वाला है। वह दिन परमेश्वर के पलटा लेने का समय होगा। तब हम आगे देखते हैं कि सब विलाप करने वालों को शांति दूं। परमेश्वर के पलटा लेने के दिन की चर्चा करने के तुरंत बाद वह विलाप करने वालों को शांति देने की बात करता है। ये विलाप करने वाले अपने पापों के प्रति विलाप करते हैं और अच्छे दिनों की मनोकामना करते हैं। वे परमेश्वर के आज्ञाकारी रहना चाहते हैं। मेरे प्रियो, वह विलाप करने वालों को ही नहीं, संपूर्ण सिय्योन में विलाप करने वालों को शांति देगा। यशायाह ने प्रभु यीशु के प्रथम और दूसरे आगमन को देखा, परंतु अंतर नहीं कर पाया। प्रथम आगमन में प्रभु यीशु ने दुखी मन वालों को शांति और बंदियों को स्वतंत्रता का सुसमाचार सुनाया, परंतु दूसरे आगमन में वह परमेश्वर के पलटा लेने के काम को करेगा, विद्रोह का दमन करेगा और पाप के कारण विलाप करने वालों को शांति देगा। और यशायाह इकसठ के तीन पद में आगे लिखा है, और सिय्योन के विलाप करने वालों के सिर पर की राख दूर करके सुंदर पगड़ी बांध दूं कि उनका विलाप दूर करके हर्ष का तेल लगाऊं और उनकी उदासी हटाकर यश का ओढ़ना ओढ़ाऊं, जिससे वे धर्म के बांज वृक्ष और यहोवा के लगाए हुए कहलाएं और जिससे उसकी महिमा प्रकट हो। यशायाह भूगोल जानता था। जब उसने कहा सिय्योन तो उसका अर्थ सिय्योन ही था। दुनिया का कोई अन्य पर्वतीय स्थान नहीं। सिय्योन यरूशलेम का सबसे ऊंचा स्थान है और यशायाह उससे परिचित था। वह विशेष करके यहूदियों के लिए कहता है, सिय्योन के विलाप करने वालों के सिरे पर की राख दूर करके सुंदर पगड़ी बांध दूं कि उनका विलाप दूर करके हर्ष का तेल लगाऊं और उसकी उदासी दूर करके हर्ष का ओढ़ना ओढ़ाऊं, जिससे वे धर्म के बांज वृक्ष और यहोवा के लगाए हुए कहलाएं और जिससे उसकी महिमा प्रकट हो। यह पलटा लेने के दिन के बाद प्रकट होगा। इसका विस्तार अध्याय तिरसठ में किया जाएगा। यह प्रभु राज की शांति और समृद्धि है। सुंदरता और राख से यशायाह का तात्पर्य है दंड के स्थान पर गीत।
दुख और दंड के बाद आनंद और गीतों का गाना होगा। यशायाह इकसठ उसके चार पद में लिखा है, तब वे बहुत काल के उजड़े हुए स्थानों को फिर बसाएँगे, पूर्व काल से पड़े हुए खंडहरों में वे फिर घर बनाएँगे, उजड़े हुए नगरों को जो पीढ़ी पीढ़ी से उजड़े हुए हों वे फिर नए सिरे से बसाएँगे। इसराइल को सौंदर्यकरण की आवश्यकता है जिससे उसकी सुंदरता लौट आए जो आरंभ में थी। आज इसराइल में जो हो रहा है वह आश्चर्यजनक है। उसे देख डॉक्टर डब्ल्यू एफ अल्ब्राइट ने भविष्यवाणी में विश्वास करना आरंभ कर दिया। वह देश या राष्ट्र जो 25 वर्ष अपने देश से बाहर रहा, आज पुनः अपने देश में है। इस कारण वे विश्वासी हो गए। परंतु हमें सावधान रहना है कि हम इसे भविष्यवाणी की पूर्ति न कहें। यह पद जिस सौंदर्यकरण की चर्चा कर रहा है वह प्रभु राज के आरंभ में होगा और इस समय वह दिन नहीं आया है। हम यशायाह इकसठ के पांच पद में पढ़ते हैं, परदेशी आ खड़े होंगे और तुम्हारी भेड़ बकरियों को चराएँगे और विदेशी लोग तुम्हारे हल चलाने वाले और दाख की बारी के माली होंगे। यह भविष्यवाणी का वास्तविक परिदृश्य है। तब हम यशायाह इकसठ के छह पद में देखते हैं, पर तुम यहोवा के याजक कहलाओगे, वे तुमको हमारे परमेश्वर के सेवक कहेंगे और तुम जाति जाति की धन संपत्ति को खाओगे, उनके वैभव की वस्तुएँ पाकर तुम बड़ाई करोगे। लिखा है, वे तुमको हमारे परमेश्वर के सेवक कहेंगे। प्रभु राज में इसराइल विश्वासियों का याजक होगा। परमेश्वर चाहता था कि संपूर्ण प्रजा ही याजक हो। निर्गमन की पुस्तक उन्नीस उसके छह पद में परमेश्वर ने कहा था, तुम मेरी दृष्टि में याजकों का राज्य और पवित्र जाति ठहरोगे। जो बातें तुझे इस्राएलियों से कहनी थी वे ये हैं। उनके पाप के कारण ऐसा कभी नहीं हुआ, परंतु प्रभु राज में ऐसा अवश्य होगा। यशायाह इकसठ के सात में लिखा है, तुम्हारी नाम धराई के बदले दूना भाग मिलेगा, अनादर के बदले तुम अपने भाग के कारण जय जयकार करोगे। तुम अपने देश में दूने भाग के अधिकारी होगे और सदा आनंदित बने रहोगे। दूसरे शब्दों में इसराइल के भाग में अनंत आनंद होगा, वहां अनंत की परिपूर्णता होगी। कैसा महान दिन होगा वह। यशायाह इकसठ के आठ में लिखा है, क्योंकि मैं यहोवा न्याय से प्रीति रखता हूँ, मैं अन्याय और डकैती से घृणा करता हूँ, इसलिए मैं उनको उनका प्रतिफल सच्चाई से दूँगा और उनके साथ सदा की वाचा बांधूँगा।
उस समय उनके जीवन धार्मिक कृत्यों की सुंदरता बढ़ाएंगे। हमने देखा है कि इस्राएली धर्म संबंधित परंपराओं को निभाते थे, परंतु परमेश्वर प्रसन्न नहीं था क्योंकि उनका मन उसमें नहीं था, परंतु भविष्य में बदलाव आएगा। यशायाह इकसठ के नौ में लिखा है, उनका वंश जाति जाति में और उनकी संतान देश देश के लोगों के बीच प्रसिद्ध होगी। जितने उनको देखेंगे पहचान लेंगे कि यह वह वंश है जिसको परमेश्वर ने आशीष दी है। उस समय यहूदी विरोध समाप्त हो जाएगा और यहूदी सहयोग आरंभ होगा, क्योंकि उस समय वे परमेश्वर के सच्चे गवाह होंगे। आज न तो इसराइल और न ही कलीसिया परमेश्वर की इच्छा पूरी कर रही है, जबकि मेरा मानना यह है कि हम परमेश्वर की योजना में कार्य कर रहे हैं और उसने जैसा कहा है वैसा ही हो रहा है। प्रभु यीशु ने चिताया था कि हम एक समय धर्म का दिखावा तो करेंगे, परंतु हम सामर्थ्य का इनकार करेंगे। आइए हम अब आगे बढ़ते हुए देखेंगे प्रभु का आनंद। यशायाह इकसठ के दस पद में हम पढ़ते हैं, मैं यहोवा के कारण अति आनंदित होऊंगा, मेरा प्राण परमेश्वर के कारण मगन रहेगा, क्योंकि उसने मुझे उद्धार के वस्त्र पहनाए और धर्म की चद्दर ऐसे ओढ़ा दी है जैसे दूल्हा फूलों के माला से अपने आप को सजाता और दुल्हन अपने गहनों से अपना श्रृंगार करती है। लिखा है, मैं यहोवा के कारण अति आनंदित होऊंगा, मेरा प्राण परमेश्वर के कारण मगन रहेगा। मेरे मित्रों, वे बड़ा आनंद मनाएंगे। काश आज अधिकाधिक विश्वासियों को आराधना में जाने का आनंद प्राप्त हो। काश वे अधिकाधिक आनंद प्राप्त करें। काश बाइबल अध्ययन हम सब के लिए उत्साह का कारण हो जाए। ऐसा होना चाहिए क्योंकि परमेश्वर ने चाहा है कि ऐसा हो। उसने मुझे उद्धार के वस्त्र पहनाए और धर्म की चादर ऐसे ओढ़ा दी है जैसे दूल्हा फूलों की माला से अपने आप को सजाता और दुल्हन अपने गहनों से अपना श्रृंगार करती है। मसीह निवेदन कर रहा है कि वे सब जो उसके हैं स्तुति के भजन में उसके साथ हों लें। वे प्रभु में बहुत आनंदित होंगे। आज हमारी समस्या यह है कि अनेक विश्वासी प्रभु में आनंद नहीं मना पाते हैं क्योंकि वे सहभागिता से बाहर हैं। उनके जीवन में पाप है। वे परमेश्वर की इच्छा से बाहर हैं। वे अपनी ही इच्छा पूरी करने में लगे हैं। हम यशायाह इकसठ के ग्यारह पद में पढ़ते हैं, लिखा है, क्योंकि जैसे भूमि अपनी उपज को उगाती और बारी में जो कुछ बोया जाता है उसको वह उपजाती है, वैसे ही प्रभु यहोवा सब जातियों के सामने धार्मिकता और धन्यवाद को बढ़ाएगा।
सांसारिक आशीषें और भौतिक उत्थान तो होगा ही, परंतु उस समय वास्तविक आशीष आत्मिक होगी। यहाँ पर इसी के साथ अध्याय इकसठ समाप्त होता है और हम अपने अध्ययन को अध्याय बासठ से जारी रखेंगे, जिसका विषय है इसराइल के लिए मसीह की मनोकामना, प्रभु की आशा, उस भावी दिन की घोषणा। मेरे मित्रों, इस अध्याय में हमारे सामने इस आशीषित आनंद के लिए मसीह की कामना व्यक्त है। विश्वासियों के मन में भी इस आनंद की कामना होना आवश्यक है। विश्वासियों के लिए आज खतरा इस बात का है कि हम प्रभु के आगमन की कामना इसलिए करते हैं कि वह हमें इस कष्ट भरे संसार से उठाकर ले जाए। हम मसीह के आगमन को बचाव का साधन बनाए हुए हैं। हम अपने आप को परेशानियों में फंसा लेते हैं और फिर चाहते हैं कि परमेश्वर हमें बचाए। बाइबल सेमिनरी में मेरा एक मित्र बहुत ही अच्छा व्यक्ति था, परंतु वह विनोद प्रिय नहीं था। हम सब विद्यार्थी उससे बहुत छेड़छाड़ करते थे। वह कभी रात में बाहर जाकर सितारों को देखता और कहता, ओह, काश प्रभु आ जाए। वह प्रायः ऐसा उसी रात करता था जब अगले दिन उसकी इब्रानी भाषा की कक्षा हो। इब्रानी भाषा बहुत कठिन थी। वह प्रभु के आने की कामना इसलिए करता था कि उसे इब्रानी पढ़ने से छुटकारा मिल जाए। दीक्षांत समारोह में उसने अपनी उपाधि प्राप्त की और अगले दिन उसने एक सुंदर लड़की से विवाह किया। दीक्षांत समारोह से एक दिन पूर्व रात में वह बाहर गया और आकाश को देखकर कहा, काश प्रभु कुछ दिन न आए। जी हाँ, हम में से अधिकांश के साथ ऐसा ही है। यदि हम परेशानी में हैं तो हम चाहते हैं कि प्रभु शीघ्र आ जाए। हम परेशानियों से छुटकारा पाना चाहते हैं। तो आइए हम देखें इसराइल के लिए मसीह की मनोकामना। यशायाह की पुस्तक बासठ अध्याय के एक पद में लिखा है, सिय्योन के निमित्त मैं चुप न रहूँगा और यरूशलेम के निमित्त मैं चैन न लूँगा, जब तक कि उसकी धार्मिकता प्रकाश के समान और उसका उद्धार जलती हुई मशाल के समान दिखाई न दे। यरूशलेम को आज शांति नहीं है, क्योंकि उसका मसीहा वहाँ नहीं है। वह अभी परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठा है और यरूशलेम में राज करने की प्रतिज्ञा कर रहा है। धार्मिकता का राज, आप उसे पवित्र नगर कह सकते हैं, परंतु आज वहाँ पवित्रता को छोड़कर सब कुछ है। परंतु एक दिन वह पवित्र होगा और सेनाओं के यहोवा के द्वारा यह होगा।
संयुक्त राष्ट्र संघ से यह नहीं होगा। मेरे विचार में प्रभु की अपेक्षा अन्य कोई नहीं है जो ऐसा कर पाएगा। संसार में अन्य कोई शांति स्थापित नहीं कर पाएगा। केवल परमेश्वर यहोवा ही की धुन यह संभव करेगी। यशायाह और प्रत्येक ईश्वर भक्त जन के मन में यह लालसा उठती है। संपूर्ण सृष्टि और सब विश्वासी भविष्य की आशा में वर्तमान दशा में कहरते हैं। मसीही तीर्थ यात्रियों, क्या आप इस पृथ्वी की यात्रा से थक गए हैं? क्या आप परमेश्वर पिता के परिवार की संगति की लालसा करते हैं? यह एक प्रश्न है कि प्रत्येक विश्वासी इस पर मनन करें। हम यशायाह बासठ के दो पद में पढ़ते हैं, जब जाति जाति के लोग तेरा धर्म और सब राजा तेरी महिमा देखेंगे और तेरा एक नया नाम रखा जाएगा जो यहोवा के मुख से निकलेगा। नया हृदय, नई परिस्थिति, नई पृथ्वी, नई धार्मिकता, एक नए नाम की मांग करते हैं। मैं नहीं जानता कि नए रूप में मैं कैसा दिखूंगा, परंतु मैं प्रसन्न हूं कि यह पुराना मैं नहीं रहूंगा। हम सब नए होंगे और नए यरूशलेम में होंगे। भविष्य का यह कैसा सुंदर चित्रण है। मेरे मित्रों, मुक्ति कलीसिया की ही नहीं, इस्राएल वरन संपूर्ण पृथ्वी की होगी। आज हम कराहते हैं और पीड़ित होते हैं और मुक्ति के उस महान दिन की प्रतीक्षा करते हैं। वह दिन क्या ही भला होगा कि हम सब एक नए रूप में होंगे। परमेश्वर की आशीष और शांति होगी। क्या आज आप उसके लिए तैयार हैं? परमेश्वर आप सबको आज के इस अध्ययन के द्वारा आशीष दे।
प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के प्रथम और द्वितीय आगमन के भेद को आज आपने जाना कि वह परमेश्वर के दंड और पलटा लेने से सभी मनुष्य को बचाने का सुसमाचार सुनाने का कार्य करे। यीशु न केवल उद्धार के मार्ग को स्थापित करने को आया, पर उसने उस शुभ संदेश का प्रचार भी किया। आज संसार में अनेक जन हैं जो खेदित हैं, बंधुआई में हैं, कैद में हैं। यीशु का प्रथम आगमन उन सभी के लिए संतोष का कारण है जो अपने जीवन में इन बातों के कारण विचलित हैं। दोस्तों, आज संसार के लिए आशा का संदेश केवल यीशु ही है। आप किसी समस्या में हैं, यदि किसी परेशानी में हैं, आपकी सभी समस्याओं का उत्तर प्रभु यीशु मसीह में है। आपके केवल उसके पास आना है और वह आपको, आपके जीवन को आशा से भर देगा। दोस्तों, यीशु के पास ना केवल आपके लिए आशा है, पर उसके पास आपके लिए एक उपहार भी है।
आपके लिए पारिश्रमिक भी है। आज संसार में हमें उचित परिणाम या पारितोषिक प्राप्त नहीं होते हैं, पर जब यीशु का आगमन होगा तो सभी विश्वासियों को उनके काम का प्रतिफल दिया जाएगा, और वह प्रतिफल है उसके साथ बादलों पर उठाया जाना, उसके साथ सदा काल के लिए वास करना। प्रिय मित्रों, क्या आप आज यीशु से मिलने के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं? क्या आपको यकीन है कि जब यीशु का द्वितीय आगमन होगा आप उसके साथ होंगे? इस प्रश्न का उत्तर आपको स्वयं को देना है और विचार करना है कि आप आज कहाँ खड़े हैं। आइए प्रार्थना में जाएं और परमेश्वर के सामने उससे जानें कि हमारा स्थान आज कहाँ है, कि हम परमेश्वर के सामने कैसे हैं। आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, हम इस बात के लिए आपको धन्यवाद देते हैं कि आपका वचन आपके भेदों को प्रकट करता है, आपकी शिक्षाएं हमें बुद्धिमान बनाती हैं। पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने अपने वचन में सारी बातों को प्रकट किया है कि हम उस दिन उस पल के लिए तैयार रहें जबकि मसीह यीशु अपने विश्वासियों को लेने के लिए आने वाला है। पिता, हमारे लिए सबसे अद्भुत ये घटना है जब हमें अपने परिश्रम का, अपने दुखों को सहने का और इस संसार में एक कष्ट के जीवन को बिताने का परिणाम, उसका पारिश्रमिक हमें प्रभु यीशु मसीह के साथ हो लेने में मिल जाएगा। प्रभु, हमारे लिए एक धन्य आशा यही है। हर एक विश्वासी के लिए ये एक धीरज का काम है कि हम बड़े धैर्य के साथ उस दिन और उस पल की बाट जो होते रहें। पिता, कितने ऐसे हैं जो कि इस परिस्थिति में टूट जाते हैं। हमारी प्रार्थना है प्रभु, जो धीरज धरे हुए हैं उनको संभालें ताकि वे अंत तक विश्वास योग्य साबित होने पाएं। पिता, इस विनती को सुनने के लिए धन्यवाद देते हुए विनती को यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। मित्रों, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आज के अध्ययन के आधार पर आपके पास बहुत से प्रश्न होंगे। कृपया आप हमसे संपर्क करें और अपने प्रश्नों को हमारे साथ साझा करें ताकि हम आपकी सहायता करें और आप जानने पाएं कि परमेश्वर का वचन और क्या गहरी बातों को कहता है। अगले प्रसारण में हम परमेश्वर के वचन को फिर से आपके सामने लेकर के आएंगे। तब तक प्रभु यीशु मसीह के आगमन के उस प्रतीक्षा में आनंद के साथ अपना समय व्यतीत करें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्नों को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है डी, अनुग्रह। यशायाह की पुस्तक के प्रथम भाग का मुख्य विषय था परमेश्वर की व्यवस्था, परंतु इस अंतिम भाग का मुख्य विषय है अनुग्रह।
आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, यरूशलेम का सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? ए अरारात, बी सियोन, सी जैतून, डी नबो। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।